डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल DJ Sir पर। आज का वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, इसमें हम लोग बात करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला के बारे में। तो चलिए आइए प्रश्नों की श्रृंखला को हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहले प्रश्न को। आज का हम लोग का जो पहला प्रश्न है, खानका से आप क्या समझते हैं? देखिए एकदम इंपॉर्टेंट प्रश्न है, खानका से आप क्या समझते हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा, खानका शब्द का अगर मत, मतलब देखा जाए, अर्थ देखा जाए तो साधारणतः भाषा में अगर समझा जाए तो जैसे मठ देखें आप या आश्रम को जानते हैं तो कुछ वैसा ही क्या होता है, खानका भी होता है। तो खानका शब्द का जो मतलब होता है मठ या आश्रम होता है। यह शब्द खासकर सूफी संतों की रहने की जगह के लिए उपयोग में लाया जाता रहा है। जो खानका शब्द को देखिए मुख्य रूप से जो सूफी संत थे वो जो रहने की चीज़ें थी यहाँ पर, जैसे हम लोग मस्जिद की बात करते हैं या तो हम लोग बात करते हैं मठ की बात करते हैं, आश्रम की बात करते हैं, कुछ उसी प्रकार का ये था। लेकिन ये मुख्य रूप से जो खानका शब्द यूज किया गया है वो सूफी संतों के लिए यूज किया गया है। जहाँ पर सूफी संत जो लोग थे वह अपने अनुयायियों को या उनके जो शिष्य होते थे उनको वहाँ पर वो लोग आध्यात्मिक उपदेश देते थे। तो आध्यात्मिक सूफी संत लोग जहाँ पर आध्यात्मिक उपदेश देते थे अपने अनुयायियों को, उसी जगह को ही हम लोग बोलते थे खानका। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही ज़रूरी प्रश्न है। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में बढ़ते हैं हम लोग दूसरे प्रश्न की और दूसरा हम लोग का प्रश्न है, काकोरी कांड कब और कहाँ हुआ? तो चलिए आइए देखते हैं। ये एक देखिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका। यह घटना एक ट्रेन की लूट से जुड़ी है जो 9 अगस्त 1925 को काकोरी से चली थी। आंदोलनकारियों ने इस ट्रेन को लूटने का प्लान बनाया था। जब ट्रेन लखनऊ से करीब आठ मील की दूरी पर थी तब उसमें बैठे तीन क्रांतिकारियों ने गाड़ी को रुकवाया और सरकारी खजाने को लूट लिया। देखिए ये जो एक काकोरी जगह है जो कि आठ मील दूर है लखनऊ से। जब ये ट्रेन चल रही थी वहाँ से, तो यहाँ पर जब लखनऊ से आठ मील पहले ही काकोरी से चली थी और लखनऊ से आठ मील पहले ही से इस ट्रेन को क्या किया गया, लूटा गया। क्योंकि अंग्रेजों अंग्रेजी सेना के जो इस पर थी, जो हथियार उनके थे, बंदूकें वगैरह थी, तो वो चीज़ें इस, इस जो ट्रेन के माध्यम से भेजी जा रही थी, जिसको कि लूटने का प्लान जो है क्रांतिकारियों ने बनाया। क्रांतिकारियों में अगर मुख्य रूप से बात किया जाए, देखिए नायक तो सबसे प्रमुख अगर नाम आता है तो राम प्रसाद बिस्मिल जी हैं। देखिए इसके लिए राम प्रसाद बिस्मिल जी को बहुत कड़ी सजा भी मिली थी, बहुत इनको सब अंग्रेजों द्वारा की पिटाई के दौरान इनकी मृत्यु हुई थी, बहुत इनको मारे थे वो लोग, जिनका नाम राम प्रसाद बिस्मिल है। तो देखिए प्रमुख, देखिए कभी कभी पूछ देता है कि काकोरी कांड के प्रमुख नायक कौन थे, तो उसके प्रमुख नायकों में राम प्रसाद बिस्मिल जी हैं। और उनके साथ साथ जो अगर प्रमुख तीन लोगों को पूछा जाता है, देखिए तीन क्रांतिकारी मुख्य रूप से थे इसमें, प्रथम पर हो जाएंगे आपके राम प्रसाद बिस्मिल जी, दूसरे पर हो जाएंगे राजेंद्र लाहिड़ी जी और तीसरे नंबर पर हो जाएंगे अशफाक उल्लाह खां जी। तो ये तीन महत्वपूर्ण जो नाम है ये आपके काकोरी कांड से जुड़े हुए थे। और ये घटना जो थी वो लखनऊ से नौ मील पहले ही ये घटना घटी थी और काकोरी से ट्रेनें चली हुई थी। और ये घटना किस डेट की है, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को यह घटना घटी थी। देखिए इतिहास के जो मैंने क्लासें लिए हुए थे पार्ट टू का, तो उसमें देखिए अभिलेख के बारे में मैंने डिटेल में वहाँ बताया हुआ था। लेकिन यहाँ पर अगर आपसे अति लघु में पूछा जाता है कि अभिलेख से आप क्या समझते हैं, तो इतना यदि आप लिखते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही पर्याप्त होगा।
अभिलेख को रिकॉर्ड कहते हैं। रिकॉर्ड का मतलब जैसे कोई होता है, कोई चीज़ें हम लोग रख रहे हैं, किसी का रिकॉर्ड बायोडाटा रखना, वही एक तरीके से कहलाता है अभिलेख। तो पुराने ज़माने में हमने किसी का रिकॉर्ड कैसे करते हैं, जैसे आज हम लोग मोबाइल स्क्रीन हमारे पास है, लैपटॉप वगैरह है, कई से कई हम लोग पास टेक्नोलॉजी जिसके द्वारा हम किसी का रिकॉर्ड रखते हैं। लेकिन प्रारंभिक समय में कैसे रखते थे, प्राचीन काल में कैसे रखते थे, ये मध्यकालीन में कैसे रखते थे, तो उसकी बात हो रही है यहाँ पर। तो अभिलेख को ही हम लोग देखिए रिकॉर्ड भी कहते हैं इसे। अभिलेख पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कृष्ट किए गए पाठन सामग्री को ही ये क्या कहते हैं हम लोग, अभिलेख कहते हैं। प्राचीन काल से इसका उपयोग हो रहा है। तो जिसे देखिए कहा गया पत्थरों पर नक्काशी के द्वारा लिखा हुआ देखने को मिलता है यहाँ पर आपको। तो ये मुख्य रूप से जो देखा गया है इसमें जो आपका मौर्य साम्राज्य में सबसे ज़्यादा विस्तार देखा गया अभिलेखों का, क्योंकि देखते हैं हम लोग जो उसके सबसे बड़े सम्राट वहाँ के थे उनके द्वारा हम लोग को सम्राट अशोक की बात होती है जो, तो उनके द्वारा जो अभिलेखों को सबसे बड़े पैमाने पर उजागर किया गया था। तो अभिलेख की सबसे ज़्यादा हम लोग को मात्रा में देखने को मिलता है सम्राट अशोक के शासनकाल में ही हमको देखने को मिला है बड़े पैमाने पर। वास्तव में अभिलेख उसी समय सामने बाहर निकलकर सभी के समक्ष आया। डियर स्टूडेंट्स, बहुत जल्दी आपका लाइव क्लासेस स्टार्ट होगा और मैं आपको टाइमिंग बताऊंगा कि, कि मैं किस टाइम पर आपका लाइव क्लासेस चलेंगे। उसके साथ ही साथ यदि वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें और शेयर करें और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचासी सात। एक बार फिर सुन लीजिए, मेरा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचासी सात। यदि आप इससे जुड़ते हैं तो आपकी तैयारी और बेहतर होगी। और सबसे बड़ी बात है कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसलिए इस ग्रुप को ज्वाइन जरूर करें। आगे बढ़ते हैं प्रश्नों की श्रृंखला हम लोग देखते हैं चौथे प्रश्न को। चौथा हम लोग का प्रश्न है, खिलाफत आंदोलन क्या था? देखिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न है और यहाँ से आपके बहुविकल्पी प्रश्न भी बनते हैं। खिलाफत आंदोलन क्या था? तो जब ये उन्नीस सौ उन्नीस की बात है, मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में देखिए स्टार्ट हुआ है ये आंदोलन। तो इसी समय देखिए असहयोग आंदोलन भी प्रारंभ हुआ था, लेकिन असहयोग आंदोलन में जो मुस्लिम पक्ष था वो शामिल नहीं हुआ था। तो बाद में क्या हुआ, ये दोनों जो मिला लिए गए, असहयोग आंदोलन और खिताब खिलाफत आंदोलन को एक तरीके से मिक्सिंग करके इन लोगों ने आंदोलन को आगे बढ़ाया। लेकिन इसमें शामिल होने के पीछे वजह क्या थी? यह आंदोलन मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में मुंबई में मोहम्मद अली और शौकत अली बंधुओं के द्वारा चलाया गया। कभी-कभी देखिए पूछा जाता है कि किसके द्वारा यह प्रारंभ किया गया। हालांकि देखा जाए तो मुस्लिम समुदाय पूरे एकजुट होकर इसमें इस आंदोलन में सम्मिलित हुए थे, लेकिन महत्वपूर्ण अगर नाम आता है तो मोहम्मद अली और शौकत अली का नाम जो इसमें है वो सर्वोपरि है। कभी-कभी आपसे इसमें बहुविकल्पी में यह पूछता भी है कि कौन से मुस्लिम बंधु थे या खिलाफत आंदोलन के जनक किसे कहा जाता है, तो मोहम्मद अली और शौकत अली या अली बंधु भी इन्हें हम लोग कहते हैं। देखिए भारत में मुख्यतः मुसलमानों द्वारा चलाया गया राजनीतिक धार्मिक आंदोलनों में से यह एक था।
इस आंदोलन का जो उद्देश्य था, जो सुन्नी इस्लाम के मुखिया माने जाने वाले, तुर्की, देखिए तुर्की, तुर्क जो देश है वहाँ पर सुन्नी की बात ही, जैसे सुन्नी और शिया की हम लोग बात करते हैं, तो यहाँ पर तुर्की जो था तो वहाँ पर सुन्नी इस्लाम के जो वहाँ के मुखिया थे, जिन्हें हम लोग खलीफा कहते हैं तुर्की में, तो वहाँ पर अंग्रेजों ने कुछ ऐसे दबाव बनाए थे या उनकी पदवी को हटा दिया गया था, जिसके विरोध में यहाँ से इंडिया से, क्योंकि भाई इंडिया भी गुलाम था अंग्रेजों का, तो इसलिए इनके खिलाफ यहाँ से विद्रोह हुआ। यानी तुर्की का प्रभाव हम लोग को इंडिया में भी देखने को मिला। तो खलीफा के पर किए पूरी स्थापना करने के लिए, पुनः स्थापना करने के लिए अंग्रेजों पर दबाव बनाया गया कि नहीं, जो तुर्की खलीफा है वह पुनः जो है अपने शासन में आए, अपने सत्ता में आए, अपने अधिकार में आए। तो इनको अधिकार देने के लिए, यानी तुर्की के खलीफा को भी एक तरीके से देखा जाए तो अधिकार दिलाने के लिए यहाँ से भी इस आंदोलन का प्रारंभ किया गया था। फिर धीरे धीरे ये आंदोलन क्या हुआ, गांधी जी के भी साथ इसमें मिला लिया गया, फिर बाद में असहयोग आंदोलन के साथ इसको और भी ज़्यादा आगे ले जाया गया। तो देखिए ये मुख्य रूप से जो है स्टार्टिंग कहाँ से था, इसका ओरिजिन कहाँ से किया गया था या इसको प्रारंभ करने के पीछे वजह कहाँ थी, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसको प्रारंभ किसने किया था। तो इसको प्रारंभ करने का काम जो मुस्लिम बंधु थे, कौन, मोहम्मद अली और शौकत अली, इन दोनों ने मिलकर इस आंदोलन का शुभारंभ किया हुआ था। डियर स्टूडेंट्स, प्रश्नों की श्रृंखला हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अंतिम आज के प्रश्न को। बहुत ही महत्वपूर्ण यह प्रश्न है, भारतीय संविधान की तीन विशेषताओं को बताइए। तो देखिए बात हो रही है यहाँ पर भारतीय संविधान की। भारतीय संविधान जो है इसे बनाने में कितना समय लगा था, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन। तो दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन अगर है और उसमें बड़े बुद्धिजीवी अगर मिलकर काम करते हैं तो इस जाहिर सी बात है कि कुछ बड़ी चीज़ें बनी होंगी उसमें, कुछ बड़ी ऐसी चीज़ें उसमें शामिल की गई होंगी जिसमें इतना समय लिया गया। और साथ ही साथ देखिए इसमें 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो था यह पूरा किया गया था और अंगीकृत भी इसी दिन किया गया था, लेकिन जो लागू करने का काम था वो 26 जनवरी 1950 को किया गया था। अभी हाल ही में आपका बीता है 26 नवंबर, मुश्किल से दो या तीन दिन हो रहा है आपका, तो कल ही था अभी देखा जाए 26 जनवरी, तो 26 जनवरी को ही हम लोग देखिए मनाए हैं क्या अभी अपना संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं हम लोग 26 जनवरी को, ठीक है। ये 26 नवंबर को, 26 नवंबर जो कल आपका डेट अभी बीता है उसी दिन हम लोग मनाते हैं 26 नवंबर को क्या संविधान दिवस के रूप में। तो चलिए आइए देखते हैं हम लोग क्या महत्वपूर्ण चीज़ें रही हैं। अगर महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में बात किया जाए तो देखिए पहला पॉइंट जो होता है, पहले तो ये याद रखिए यह विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भी जानते हैं कि भारतवर्ष है, और उसके साथ साथ यह विश्व का जो है सबसे बड़ा संविधान है। तो जाहिर सी बात है कि कुछ विशेषताओं को तो ये रखेगा ही। दूसरी जो बातें हैं इसमें, भारतीय संविधान में विभिन्न संविधानों का प्रावधान है। विभिन्न संविधानों का मतलब कि कई देशों के संविधानों को लेकर इसमें बनाया गया है। मूल कर्तव्य हो गए, बात करते हैं हम लोग अगर मूल अधिकार की बात करते हैं, राज्य की नीति निर्देशक तत्व की बात करते हैं, समवर्ती सूची की बात करते हैं, अगर हम लोग बात करते हैं आपातकाल की बात करते हैं, ऐसे महत्वपूर्ण बहुत से टॉपिक हैं। सत्ता का अधिकार जो होता है, प्रस्तावना की बात हो गई, तो ऐसे कई टॉपिक हैं जो कि कई देशों के संविधान को लेकर, यानी जाहिर सी बात है उन संविधानों का पहले अध्ययन किया गया, फिर उसके आधार पर हम लोगों ने अपना संविधान को लिखा है। हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं तीसरा पॉइंट जो हम लोग इसमें है। तीसरा जो इसमें महत्वपूर्ण बात आती है, भारतीय संविधान देखिए ज़रूरत के हिसाब से कठोर भी है और इसमें लचीलापन भी है। तो यानी भारतीय संविधान में जो है देखिए कठोर भी है, लचीलापन भी रखता है। अगर हम लोग जानते हैं कि यदि कोई व्यक्ति है गुनहगार है, फिर भी गुनहगार को भी बचने या बचाने का अवसर मिलता है। और लचीलापन कठोर का मतलब क्या होता है, ज़रूरत पड़ने पर इसके द्वारा कड़े सजा देने का भी प्रावधान है। तो इस तरह के तरीके से देखा तो कई चीज़ें संविधान की प्रॉपर्टीज है हम लोग की, भारतीय संविधान की, लेकिन मुख्य रूप से हम लोग को यहाँ पर तीन विशेषताओं के बारे में बात करना था। तो यदि इतना तीन आप लिखते थे तो ये आपके अति लघु में पर्याप्त रहेगा। तो ये रहे पांच महत्वपूर्ण प्रश्न। पांचों प्रश्नों की श्रृंखला आपको कैसी लगी इसके बारे में जरूर बताएं, और साथ ही साथ यदि वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप ज्वाइन रह, रहें चैनल से, और रेगुलरली आपको नियमित रूप से थोड़ा टाइम टेबल बन जाएगी। व्यवस्थाएं थोड़ी अभी कम हैं, अनियमितताएँ हैं, जगह नहीं है, थोड़ा व्यवस्था हम लोग का सटीक नहीं है, और अभी हम लोग के उतने चैनल जो है वो उतने पॉपुलैरिटी पर नहीं है। यदि चीज़ें होंगी तो धीरे धीरे अगर आप लोग अगर जितना समर्थन आपका मिलता है, जितना ज़्यादा ज़्यादा अगर आप शेयर करते हैं, समर्थन आपका मिलता है, तो फिर हम लोग क्या करेंगे, इसमें आपकी लाइव क्लासेस तो स्टार्ट होंगी, तब फिर यहाँ पर फेस वीडियोस भी आपको नियमित रूप से मिलेंगे। तो वहाँ से आपको चीज़ें और अच्छी तरीके से समझ में आएंगी और क्लियर होंगी। क्योंकि देखिए थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा मायने रखता है कि कहीं पर आप किसी चीज़ों को पढ़ा रहे हैं, बता रहे हैं, तो आपकी व्यवस्थाएँ कैसी है, तो ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो अभी वैसी चीज़ों का अभाव है, इसलिए हम लोग को थोड़ा अभी स्ट्रगल करना है, नहीं तो फिर नियमित रूप से आपको मिलने लगेंगी तो चीज़ें बहुत परिवर्तन होंगी। और आप लोगों का ये सभी चीज़ें जो डिपेंड है वो आप लोगों के समर्थन पर ही डिपेंड है। जैसा आपका समर्थन मिलेगा उसी प्रकार से कार्य होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में हम लोग, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय। ठंडी बढ़ रही है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए नियमित रूप से अपनी स्टडी को जारी रखें। हर बार बोर्ड एग्जामिनेशन कैंसिल नहीं होगा। मैं अपने इंस्टीट्यूट में बच्चों को पढ़ाता हूँ, रेगुलर क्लासेज मेरी चलती हैं। अपने इंस्टीट्यूट में जब मैं पढ़ाता हूँ तो उस बच्चे कहते भी हैं कि सर क्या होगा, पेपर होगा कि नहीं इस बार। तो मैंने उन लोगों से कहा कि देखिए हर बार का ये नहीं है, और जाहिर सी बात है कि इस बार चुनाव है आपका, यूपी का चुनाव है, तो जाहिर सी बात है कि जब चुनाव है तो चुनाव में कोरोना नहीं आएगा। जहाँ देखते हैं आपकी जिस जगह पर चुनाव का होता है, जैसे बिहार में पिछली बार था, तो जहाँ पर चुनाव रहता है तो वहाँ ऑटोमेटिकली वहाँ से कोरोना गायब हो जाता है। तो आपके उत्तर प्रदेश में भी कोरोना के आने की संभावना नहीं है और आपका बोर्ड एग्जामिनेशन होकर रहेगा और जल्द ही आपका टाइम टेबल भी आप लोगों को मिलेगा।